Mohenjo-daro एक एंशिएंट सिटी है जो कि पाकिस्तान के लाखर डिस्ट्रिक्ट से 28 किलोमीटर की दूरी पर है। MohenjoDaro दुनिया के सबसे ऐतिहासिक शहरों में से एक माना जाता है। वैसे तो इस शहर का असली नाम किसी को नहीं पता, पर इरावतम महादेवन, जो कि एंशिएंट स्क्रिप्ट पढ़ने में एक्सपर्ट थे, इन्होंने MohenjoDaro की सील का एनालिसिस किया और इस शहर का नाम कुकुतरमा प्रेडिक्ट किया। और इन्होंने अपने एनालिसिस से ये भी बताया कि इस शहर में कॉक फाइट गेम खेला जाता था। ये शहर 300 हेक्टेयर के एरिया में फैला हुआ है। इसमें प्रॉपर वाटर सप्लाई सिस्टम और प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम भी था। MohenjoDaro एक वेल प्लान्ड सिटी थी, जिसमें रेक्टेंगुलर शेप की बिल्डिंग्स ग्रिड प्लेन स्ट्रक्चर में थी। ग्रिड प्लेन सिटीज़ का रोड स्ट्रक्चर होता है, जिसमें रोड्स एक दूसरे के साथ राइट एंगल में होती हैं, जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हैं। इस शहर की हर एक बिल्डिंग पकी हुई ईंटों से बनाई गई थी। कहा जाता है कि इस शहर में लगभग चालीस हज़ार लोग रहते थे। आर्कियोलॉजिस्ट ने MohenjoDaro को समझने के लिए इसको दो हिस्सों में बांट दिया, जो था सिटाडेल सिटी और लोअर सिटी। शहर में दो बड़े असेंबली हॉल थे। इसके अलावा एक सेंट्रल मार्केट था। खुदाई के दौरान आर्कियोलॉजिस्ट को 700 कुएँ मिले। इन कुओं की लोकेशन देखकर आर्कियोलॉजिस्ट ने ये बताया कि हर तीन घर के पास एक कुआँ होता है, जिससे वे अपनी वाटर की नीड्स को पूरा करते हैं। इस बात से आप ये जान ही गए होंगे कि यह शहर कितना मॉडर्न था उस टाइम के हिसाब से। सबसे पहले आप इस फ़ोटो को देखिए। इस फ़ोटो को देखकर आप समझ ही गए होंगे कि ये स्वास्तिक का फ़ोटो है। स्वास्तिक हिंदू धर्म का एक इंपॉर्टेंट चिन्ह है और प्रॉस्पेरिटी और गुड लक को रिप्रेजेंट करता है। ये स्वास्तिक सील आर्कियोलॉजिस्ट को MohenjoDaro की एक्सकेवेशन साइट पर मिली थी, जो कि 2700 बीसी की थी। ऐसी ही स्वास्तिक सील हड़प्पा में भी मिली थी। हड़प्पा IndusValleyCivilization की एक मेजर सिटी थी। साल 1928 के एक्सकेवेशन के दौरान एक और सील मिली। ये है इस सील का फ़ोटो और इससे बनने वाले इम्प्रेशन का फ़ोटो ये है। आर्कियोलॉजिस्ट ने इस सील का नाम Pashupati seal रखा। इसके दो और नाम हैं, एक महायोगी सील और दूसरा प्रोटो शिवा सील। जॉन मार्शल, जो कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल थे, इन्होंने सबसे पहले इस सील का एनालिसिस किया और बताया कि ये सील हिंदू धर्म के देवता भगवान शिव की है, जिन्हें हम पशुपतिनाथ भी कहते हैं। 1929 के पब्लिकेशन में जॉन मार्शल ने चार रीज़न समराइज़ किए कि आखिर उन्होंने क्यों इस सील को भगवान शिव से जोड़ा।
पहला रीज़न था कि उस सील में तीन सिर वाला एक फिगर है और भगवान शिव भी तीन सिर के साथ हमें किसी न किसी हिस्टोरिकल पिक्चर में देखने को मिल ही जाते हैं। दूसरा रीज़न ये है कि उसके सिर पर बैल के सींगों का और त्रिशूल का एक ताज है। ये बताता है कि वो सील भगवान शिव की ही है। तीसरा रीज़न ये है कि उस सील में वो फिगर एक योगिक पोस्चर में बैठा हुआ है and which is regarded as a Mahayogi. चौथा रीज़न ये है कि वो जानवरों से घिरा हुआ है और भगवान शिव को हम जानवरों के भगवान कहते हैं, यानी कि पशुपतिनाथ। जॉन मार्शल के Pashupati seal का एनालिसिस लगभग दो जनरेशन तक इन्फ्लुएंशियल रहा। उसके बाद थॉमस मैक एविले जॉन मार्शल के सपोर्ट में ये बताते हैं कि वो सेंट्रल फिगर मूल बंदासन में बैठा हुआ है, जो कि एक योगिक पोस्चर है। इसमें दोनों हील्स जुड़ी हुई रहती हैं और ये इन्फिनाइट नॉलेज को अटेन करने के लिए एक योगिक क्रिया है। ये दोनों सील ये बताती हैं कि MohenjoDaro के लोग सनातन धर्म के रिचुअल्स को फॉलो करते थे और हिंदुइज्म IndusValleyCivilization का एक रिलीजन था। दोस्तों, अब ये वीडियो हम यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप हमें अगली वीडियो के लिए कमेंट्स में टॉपिक सजेस्ट कर सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।